हेलन को अगर बॉलीवुड की पहली आइटम गर्ल कहा जाए तो गलत नहीं होगा। आज हेलन उम्र उनासीवें पड़ाव पर पहुंच गई हैं। हेलन को आखिरी बार साल 2000 में रिलीज हुई फिल्म मोहब्बतें में देखा गया था। 17 साल हो गए उन्हें लाइमलाइट से दूर हुए। कभी-कभी अपने परिवार के साथ किसी फंक्शन में नजर आ जाती हैं। भारतीय सिनेमा में आइटम सॉन्ग करने की शुरुआत हेलन ने ही की थी। एंग्लो इंडियन हेलन जब तक फिल्मों में रहीं, उनका स्टारडम कम नहीं हुआ। अपने डांस से हेलन ने दर्शकों को खूब एंटरटेन किया। आज उनके जन्मदिन के मौके पर हम आपको निजी जिंदगी की ऐसी असलियत बताएंगे जहां सिर्फ अंधेरा था। हेलन फिल्मी पर्दे पर थिरकती हुई सबका मन मोह लेती थीं। चेहरे पर मुस्कान बिखेरने वाली हेलन की जिंदगी में कभी सिर्फ मायूसी थी। हेलेन का जन्म इक्कीस नवंबर 1938 में बर्मा में हुआ था। उनकी मां बर्मा की थीं। हेलन का एक भाई और एक सौतेली बहन जेनिफर थी। पिता का निधन होने के बाद उनकी मां ने एक ब्रिटिश सैनिक से शादी कर ली। इसके बाद हेलन ने अपने सौतेले पिता का सरनेम रिचर्डसन अपना लिया। लेकिन वर्ल्ड वॉर आई आई में रिचर्डसन की मौत हो गई। जब जापान ने बर्मा पर कब्जा किया तो हेलन का पूरा परिवार मुंबई की ओर चल दिया। यात्रा के दौरान उन्हें जंगलों और गांवों से गुजरना पड़ा। हेलन की मां और दोनों भाई बहन भूख से बिलख रहे थे। तब ग्रामीणों ने उन्हें अपने घर पर रखा और खाना दिया। वहीं पर एक ब्रिटिश सैनिक ने उन्हें मुंबई जाने के लिए गाड़ी, खाना और दवाइयां दी। इस दौरान हेलन की प्रेग्नेंट मां का मिसकैरेज हो गया। जिस ग्रुप के साथ हेलन का परिवार मुंबई जा रहा था, उनमें से कुछ लोग भूखमरी और कुछ बीमारी के कारण मर गए। मुंबई की मंजिल अभी दूर थी, इसलिए हेलन की मां ने कोलकाता में रुकने फैसला किया। वो वहां पर नर्स का काम करने लगी। हेलन और उनके दोनों भाई बहन को स्कूल भेजा गया, लेकिन मां की सैलरी से घर का खर्च निकालना मुश्किल था। कोलकाता में रहने के दौरान हेलन की मां की मुलाकात कुकू मोरे से हुई, जो फिल्मों में बैकग्राउंड डांसर थीं। हेलन घर चलाने के लिए नौकरी ढूंढ रही थीं। तब कुकू ने हेलन को फिल्मों में कोरस डांसर की नौकरी दिलवाई। हेलन के आते ही कुकू का चार्म फीका पड़ने लगा और हेलन ने अपनी जगह बना ली। 19 साल की उम्र में हेलन को फिल्म हावड़ा ब्रिज में बड़ा ब्रेक मिला। इस फिल्म के गाने मेरा नाम चिन चिन चू ने हेलन की किस्मत बदल दी। इसके बाद तो वो बॉलीवुड की पहली आइटम गर्ल बनकर सामने आई। हेलन 60 के दशक की सेक्स सिंबल मानी जाने लगी। हेलन अपने डांस के साथ खूबसूरती के लिए भी जानी जाती थीं। वो जब भी घर से बाहर निकलती थीं तो बुर्का पहनती थीं। बेहद सुंदर होने की वजह से वो छेड़छाड़ का शिकार भी होती थीं। उन्नीस सौ सत्तावन में हेलन ने अपने 27 साल बड़े डायरेक्टर पी एन अरोड़ा से शादी कर ली, लेकिन ये 16 साल की शादी हेलन के 35वें बर्थडे के दिन टूट गई। हेलन ने पी एन अरोड़ा से इसलिए तलाक ले लिया क्योंकि वो उनके पैसे उड़ाते थे। हेलन फिल्मों से अच्छी कमाई करती थीं। उनके पति इसी का फायदा उठाते थे। पति के खर्च के चलते हेलन दिवालिया होगी। यहाँ तक कि उनका अपार्टमेंट भी किराया न देने के चलते सीज कर दिया गया। पति को तलाक देने के बाद हेलन ने अकेले जिंदगी की जंग लड़ी। उन्नीस में फिल्म काबिल खान के दौरान हेलन की मुलाकात सलमान खान के पिता सलीम खान से हुई। सलीम खान हेलन को देखते ही उन्हें दिल दे बैठे। सलीम खान ने हेलन को फिल्में दिलाने में मदद की, लेकिन वो पहले से ही शादीशुदा थे, इसलिए उनकी पत्नी सुशीला ने इस पर आपत्ति जताई। इसके बावजूद सलीम ने हेलन से शादी की। कुछ समय की नाराजगी के बाद सुशीला और उनके बच्चों ने हेलन को अपना लिया। अब सलमान खान भी उन्हें मां का दर्जा देते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में हेलन ने अपनी मां और भाई बहनों को हमेशा के लिए छोड़ दिया, क्योंकि उनकी मां अपने ही ड्राइवर के साथ भाग गई थीं। उनकी मां का निधन उन्नीस सौ छियासी में हो गया था। हेलन ने उन्नीस सौ तिरासी में फिल्मों से संन्यास ले लिया था, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने कई फिल्मों में गेस्ट अपीयरेंस दिया। हेलन को उनके भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए पद्मश्री और Filmfare life time achievement award से नवाजा जा चुका है।